दोस्तों, आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मतदान समाप्त होने के बाद सबसे बड़ी टेंशन होती है लिफाफों को सील करके जमा करने की। कौन सा लिफाफा सांविधिक है और कौन सा लिफाफा असांविधिक है, कौन सा लिफाफा सील होना है और कौन सा लिफाफा सील नहीं होना है, काउंटर पर कौन कौन सी सामग्री जमा होगी। तो इस वीडियो में हम आपके साथ ये सारी जानकारी साझा करने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो बनाए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले हम सांविधिक लिफाफों को देखते हैं। सांविधिक लिफाफे पांच होते हैं, इनका रंग हरा होता है। इन पांचों लिफाफों को सील करके आपको एक बड़े पैकेट में रखना होता है। तो इस लिफाफे पर आपको एंट्री करनी होती है। इस लिफाफे पर सबसे ऊपर लिखा है विधानसभा ओब्लिक लोकसभा। तो ये विधानसभा का निर्वाचन है, तो आपको लोकसभा को काटना है। उसके बाद है जनपद का नाम, तो आपको अपने जनपद का नाम यहाँ पर लिखना है। विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र की संख्या व नाम, तो यहाँ पर आपको अपने विधानसभा की संख्या लिखनी है और नाम लिखना है। नंबर तीन पर मध्य स्थल की क्रम संख्या तथा नाम, तो आपको अपने मध्य स्थल की क्रम संख्या और नाम लिखना है। नंबर चार पर है मध्य स्थल का स्थान, तो आपको मध्य स्थल का स्थान लिखना है। पीठासीन अधिकारी का नाम एवं पदनाम, तो आपको अपना यहाँ पर नाम लिखना है और पदनाम में अगर आप हेडमास्टर हैं तो आप हेडमास्टर लिखेंगे, अगर आप सहायक अध्यापक हैं तो आप सहायक अध्यापक लिखेंगे। पॉइंट नंबर छः पर पीठासीन अधिकारी अपने हस्ताक्षर करेंगे। नंबर सात पर मतदान का दिनांक। तो इस तरह से आपको सभी लिफाफे पर यह एंट्री करनी है। अब हम देखते हैं कि सांवेदिक लिफाफे कौन-कौन से हैं। लिफाफा नंबर एक, निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति। मतदान अधिकारी प्रथम के पास जो निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति होती है, उस चिन्हित प्रति को आपको इस लिफाफे में रखना है। लिफाफा नंबर दो, मतदाता रजिस्टर प्रारूप सत्रह के। तो इस लिफाफे में आपको मतदाता रजिस्टर को रखना है। यहाँ पर एक बात का विशेष ध्यान रखें, मतदाता रजिस्टर कभी-कभी काउंटर पर चेक किया जाता है, तो आप इस लिफाफे को सिर्फ नीचे से सील करें, ऊपर से इसको सील ना करें। तीसरा लिफाफा है मतदाता पर्चियों के सील्ड कवर हेतु। तो मतदान अधिकारी थर्ड के पास जो पर्चियाँ जमा होती है उसके पच्चीस पच्चीस के बंडल बनाकर आपको इस लिफाफे में रखने हैं और इस लिफाफे को सील करना है। लिफाफा नंबर चार है अप्रयुक्त निविदित मतपत्रों के सील्ड कवर हेतु। तो आपको अप्रयुक्त निविदित मतपत्रों को इस लिफाफे में रखना है और उसे सील करना है।
लिफाफा नंबर पाँच है प्रयुक्त निविदित मतपत्रों एवं प्रारूप सत्रह के की सूची के सील्ड कवर हेतु। तो अगर आपके यहाँ tendervote डाले गए हैं तो आपको tendervote और उसके प्रारूप की सूची इस लिफाफे में रखनी है। अगर आपके यहाँ tendervote नहीं डाले गए हैं तो आपको एक सादी पर्ची पर नील लिखना है और इस लिफाफे में रखना है, लेकिन ये लिफाफा आपको बनाना ज़रूर है और इसे सील्ड भी करना है। तो इस प्रकार आपके पांच सांवधिक लिफाफे हो गए जिनको आपको सील करना है। सील करने के बाद आपको इनको एक बड़े पैकेट में रखना है। इन लिफाफों में एक लिफाफा मतदाता रजिस्टर प्रारूप सत्रह के का है, उसके बारे में आप अपने काउंटर पर पता कर लें। अगर वो लिफाफा काउंटर पर चेक किया जाएगा तो आप उसे ऊपर से सील ना करें, बाकी नीचे से आप उसे सील कर सकते हैं। इसके बाद हम असांवैधिक लिफाफे को देखते हैं। असांवैधिक लिफाफे ग्यारह होते हैं। असांवैधिक लिफाफे में सबसे पहला लिफाफा है निर्वाचक नामावली की अन्य प्रतियां। तो आपको तीन प्रतियां मिलती हैं, जिसमें से एक चिन्हित प्रति आपने सांवेदिक लिफाफे में रख दी, उसके अतिरिक्त जो आपकी दो प्रतियां बचती हैं वो आपको इस लिफाफे में रखनी है। लिफाफा नंबर दो है मतदान अभिकर्ताओं की नियुक्ति। तो आपने मतदान अभिकर्ता की जो नियुक्ति की है प्रारूप दस में, उन नियुक्ति पत्रों को आपको इस लिफाफे में रखना है। लिफाफा नंबर तीन है निर्वाचक कर्तव्य प्रमाण पत्र प्रारूप बारह खे। तो अगर आपने ईडीसी के माध्यम से अर्थात मतदान ड्यूटी प्रमाण पत्र के आधार पर किसी का मत डलवाया है तो आप उस प्रमाण पत्र को इस लिफाफे में रखेंगे। लिफाफा नंबर चार है चैलेंज मतों की सूची प्रारूप चौदह। तो अगर आपके यहाँ चैलेंज मत डाले गए हैं तो उसकी सूची आप इस लिफाफे में रखेंगे। अगर आपके यहाँ कोई भी चैलेंज मत नहीं डाला गया तो आप एक सादी पर्ची में नील लिखेंगे और इस लिफाफे में रख देंगे, लेकिन आपको ये लिफाफा ज़रूर बनाना है और उसे सील भी करना है। सांवेदिक लिफाफे में सिर्फ यही लिफाफा है जिसे आपको सील करना है। इसके बाद हम लिफाफा नंबर पाँच देखते हैं। लिफाफा नंबर पाँच है अंधे एवं अशक्त मतदाताओं की सूची प्रारूप चौदह के में तथा उनके साथियों की घोषणा। तो अगर आपके यहाँ किसी अंधे एवं अशक्त मतदाता ने अपने साथी के द्वारा मतदान किया है तो आपको उसके साथी की घोषणा और उसकी सूची इस लिफाफे में रखनी है। लिफाफा नंबर छः है ऐसे मतदाताओं की सूची जिनके द्वारा आयु के संबंध में घोषणा की गई हो। तो अगर आपके यहाँ किसी मतदाता ने आयु के संबंध में घोषणा की है तो आप उसकी सूची बनाकर इस लिफाफे में रख देंगे। अगर आपके यहाँ इस तरह का कोई केस नहीं है तो आप एक सादे पेपर पर नील लिखेंगे और इस लिफाफे में रख देंगे। लिफाफा नंबर सात है चैलेंज मतों की रसीद बुक और नकद जमा की गई धनराशि के कवर हेतु। तो अगर आपके यहाँ कोई चैलेंज मत डाला गया है तो आप उसकी रसीद और उससे जमा की गई रकम को इस लिफाफे में रखेंगे। अगर आपके यहाँ कोई चैलेंज मत नहीं डाला गया है तो आप एक सादे पेपर पर नील लिखेंगे और उसे इस लिफाफे में रख देंगे। लिफाफा नंबर आठ है अप्रयुक्त एवं क्षतिग्रस्त पेपर सील के कवर हेतु। तो आपको तीन पेपर सील मिलती है। मान लीजिए आपके प्रयोग में एक पेपर सील आई, जो दो पेपर सील बचेंगी वो आपको इस लिफाफे में रखनी है।
इसके बाद हम लिफाफा नंबर नौ देखते हैं। लिफाफा नंबर नौ है अप्रयुक्त मतदाता पर्चियों के कवर हेतु। तो आपके पास जितनी भी अप्रयुक्त मतदाता पर्ची होंगी वो आपको इस लिफाफे में रखनी है। इसके बाद हम लिफाफा नंबर दस देखते हैं। लिफाफा नंबर दस है अप्रयुक्त एवं क्षतिग्रस्त स्पेशल टैग के कवर हेतु। मान लीजिए आपको तीन स्पेशल टैग मिले, जिसमें से एक स्पेशल टैग आपने कंट्रोल यूनिट पर बांध लिया, बाकी के जो दो स्पेशल टैग बचेंगे वो आपको इस लिफाफे में रखने हैं। लिफाफा नंबर ग्यारह है अप्रयुक्त एवं क्षतिग्रस्त आउटर स्ट्रिप सील के कवर हेतु। तो आपको अप्रयुक्त और क्षतिग्रस्त आउटर स्ट्रिप सील को इस लिफाफे में रखना है। इस प्रकार आपके ये ग्यारह असांवैधिक लिफाफे हो गए। इन ग्यारह असांवैधिक लिफाफे में सिर्फ एक लिफाफा है जिसको आपको सील करना है, जो लिफाफा नंबर चार है चैलेंज मतों की सूची वाला, सिर्फ उसी लिफाफे को आपको सील करना है। इसके बाद हम तीसरा लिफाफा देखते हैं। तीसरे पैकेट के समस्त लिफाफों के कवर हेतु। तो इन लिफाफों का रंग भूरा होगा। इस लिफाफे में आपको क्या क्या रखना है देखते हैं। तीसरे पैकेट में सबसे पहला लिफाफा है पीठासीन अधिकारी की हस्तपुस्तिका के कवर हेतु। तो पीठासीन अधिकारी को एक हस्तपुस्तिका मिलती है जिसमें मतदान से जुड़ी सारी जानकारी होती है। उस हस्तपुस्तिका को आपको इस लिफाफे में रखना है। इसके बाद हम लिफाफा नंबर दो देखते हैं। दूसरा लिफाफा है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के मैनुअल के कवर हेतु। जब हमें ईवीएम मशीन मिलेगी तो उसके साथ एक उसकी एक बुकलेट मिलेगी जिसमें मशीन से रिलेटेड सारी जानकारी होंगी, तो उस मैनुअल को आपको इस लिफाफे में रखना है। लिफाफा नंबर तीन है अमिट स्याही की शीशी के सेट कवर हेतु। तो आपको जो अमिट स्याही मिली है उसकी शीशी को आपको इस कवर में रखना है। लिफाफा नंबर चार है स्टाम्प पैड के कवर हेतु। तो आपको स्टाम्प पैड को इस लिफाफे में रखना है। लिफाफा नंबर पाँच है पीठासीन अधिकारी की ब्रास सील के कवर हेतु। तो सामान्य तौर पर ब्रास सील जो है काउंटर पर हाथों में ही जमा करते हैं। लिफाफा नंबर छः है निवेदित मतपत्रों को चिन्हित करने के लिए प्रयुक्त एरोक्रॉस मार्क रबड़ स्टैम्प के कवर हेतु। तो एरोक्रॉस मार्क रबड़ स्टैम्प भी काउंटर पर खुली जमा होती है। लिफाफा नंबर सात है अमिट स्याही की शीशी के रखरखाव हेतु प्रयुक्त कप के कवर हेतु। तो जो आपको अमिट स्याही रखने के लिए कप मिला होगा उसे आपको इस लिफाफे में रखना है। इसके बाद हम देखते हैं कि आपको काउंटर पर क्या क्या जमा करना है। काउंटर पर जमा होने वाली खुली सामग्री का विवरण। नंबर एक पर है EVM machine C U B U V V PAT. Number दो पर है वीवीपैट की बैटरी। जब आपका मतदान समाप्त हो जाता है तो आपको वीवीपैट से बैटरी निकालनी होती है और उसे काउंटर पर जमा करना होता है।
नंबर तीन पर है मतदाता रजिस्टर सत्रह के। तो अभी हमने आपको बताया था कि मतदाता रजिस्टर सांवेदिक लिफाफों में जमा होता है, लेकिन कभी-कभी ये काउंटर पर चेक होता है, तो आप इस लिफाफे को ऊपर से सील ना करें ताकि काउंटर पर आप इसे दिखा सकें। नंबर चार पर है पीठासीन की दोनों डायरी। तो पीठासीन की दो डायरी होती है, एक सादी डायरी और एक सूचना वाली डायरी। दोनों डायरी आपके काउंटर पर जमा होती है। नंबर पाँच पर है मतपत्र लेखा की दो प्रति। तो आपको काउंटर पर दो प्रति देनी है, जबकि एक अन्य प्रति आपको सीयू पर बांधनी है। नंबर छः पर है पी एस जीरो फाइव की दो प्रति। नंबर सात पर है ए एस डी वोटरों की सूची जिन्होंने अपने मत का इस्तेमाल किया है। तो अगर आपके यहाँ ए एस डी वोटर ने मत का इस्तेमाल किया है तो आपको उसकी सूची काउंटर पर देनी होगी। नंबर आठ पर है सीलिंग के समय प्रयोग होने वाली पीतल की मोहर। अभी हमने आपको लिफाफों में बताया था, चूँकि ये काउंटर पर जमा होती है इसलिए इसे आपको काउंटर पर ही जमा करना है। नंबर नौ पर है एरोक्रॉस मोहर। नंबर दस पर है मॉक पोल की पर्ची का सफ़ेद डिब्बा। नंबर ग्यारह पे है मॉक पोल प्रमाण पत्र। नंबर बारह पे है अन्य घोषणाएं सफ़ेद लिफाफे में। आपको एक सफ़ेद लिफाफा मिला होगा तो आपकी जितनी भी घोषणाएं होंगी वो आपको सफ़ेद लिफाफे में रखनी है, जैसे विजिट शीट, मतदान से पूर्व व बाद की घोषणा, मशीन को सील करने की घोषणा, क्लोज बटन दबाने की घोषणा, सत्रह के के संबंध में प्रमाण पत्र, यदि कोई टेस्ट वोट पड़ा है तो उसका प्रमाण पत्र, अगर वीवीपैट या सीयू की बैटरी चेंज हुई है तो उसका प्रमाण पत्र आदि। तो जितनी भी बाकी घोषणाएं हैं आपको इस सफ़ेद लिफाफे में रखनी है। तो इस प्रक्रिया के अनुसार अगर आप काम करेंगे तो आपको सामान जमा करने में किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी। अगर आपको कोई और भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।